शराब घोटाला मामले में E.D. ने आमादमी पार्टी को आरोपी बना है। शराब घोटाला मामले में आमादमी पार्टी को आरोपी के रूप में नामित किया था। माकपा ने E.D. के आरोपों का खंडन कि और कहा कि वो करोडो रुपए के कथित करूवनूर बैंक घोटाला से संबंधित मामले में उसे आरोपी बनाने की जांच इजिंसी के किसी भी कदम का कानूनी और राजनितिक रूप से रटकर मुकाबला करेगी। पार्टी के प्रदेश सचिव M.V. गोविंदन ने आरोप लगाया कि E.D. राजनितिक कारणों से विभिन मामलों में विपक्षी दलों और उनके नेताओं को आरोपी बनाने का प्रयास कर रही है। उसने जो प्लॉट सीज किया वो माकपा के पार्टी आफिस के लिए था और उसे रडधार को या करुवनूर सेवा सहकारी बैंक द्वारा मनजूर किया गया रण के लाभारतियों से मिली कथित रिश्वत से खरिदा गया था। तरिशूर मामले में आरोप लगाया गया कि बैंक करमचारी द्वारा इस पूरे मामले में करीब 300 करड़ रुपे की हिरा फेरी की गई और इस घोटाले में 70 और सीपियम के स्थानिय पदा धिकारिशा मिलते। करुवन्नूर और कौपरेटिव बैंक में से एक है जिस पर बीते तीन साल से आर्थिक धोख़ड़ी के आरोप लगे हैं इस पूरे मामले की जाच एडी कर रही है बैंक ने कई हजार ग्राहकों का पैसा लटाने से मना कर दिया और इस घोटाले ने 2021 में राज्ज की LDF सरका को हिला कर रख दिया केरल की सरकार मजबूत को अप्रिटिव बैंक को लेकर अपनी पीट सब थपाती रही थी और अब उसी बैंक पर घोटाले कारोप है इडी ने पिछले साल कहा था कि बैंक ने सी पीम विधायक और पूर मंतरी एसी मोईदीन के कहने पर बेनामी रण बा और बैंक में 12,000 जमा करता थे बैंक द्वारा उनका पैसा वापस लोटाने से मना करने पर कुछ ने आत्महत्या कर ली थी शिक शक भरती घोटाला सहीत कई घोटालों में फसे टीमसी के नेताओं को बचाने में लगी है ममता बनर जी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है ऐसे में जब ममता बनर जी के साथ सी जी आई डी वाई चंदर चूड और कलकता हाई कूर्ट की मुक्ह नयाई धीश टी एस शिवगर्णम मन्च साजा किया तो ममता बनर जी ने अपने हिसाब से एक तरह से नयाई पालिका पर दबाव बनाने की कोशिश कर डाली लेकिन सी जी आई ने ममता बनर जी को पलट कर ऐसा बात कह दी कि जिसके बाद उनका चेहरा देखने लायक था सी जी आई और मुक्हिन अधीश की मौजूदगी में ममता बनर जी ने कहा कि नयाई पालिका को बिलकुल प्योर पानी, शुद्ध और इमांदार होना चाहिए उन्होंने कहा कि नयाई पालिका को राजनीतिक पूरवा ग्रोंस भी मुक्त होना चाहिए तरसल ममता के इस बयान की चर्चा होई रही थी इस ते क्योंकि ये बातें भारत के मुक्हिन आदिश डीवाई चंदरचूड की मौजूदगी में कही गई बंगाल की राज़ानी कुलकाता में नेशनल यूडीशियल अकैडमी के पूरवक्षेत्र दुतिया क्षेत्रिय सम्मेलन का उधगाटन किया गया जिसमें हिस्सा लेने के लिए मुक्हिन आदिश टीवाई चंदरचूड और कलकाता हाई कोड के मुक्हिन आदिश टीएस बिल्कुल पवित्र इमानदार होना चाहिए ताकि लोग इसकी पूजा करें सीम ने नियाए पालिका को लोगों के लिए एक महतुपूर्ण मंदिर और नियाए प्रदान करने वारी सर्वोट संस्ता के तोर पर बताया उन्होंने कहा कि ये मंदिर मस्जिद गुरद्वारा और गिरीजा घर की तरह हैं नियाए पालिका लोगों की है लोगों के द्वारा लोगों के लिए नियाए पाने की और संवधाने का दिकारों को बना रखने की अंतिम सिमा है ममता की बातों को सुनने के बाद डीवाई चनर चूट ने कहा कि जब उनसे कहा जाता है कि अदाल पूसरे के प्रती संवेदना और पूर्वाग्र मुक्त न्याय करने का भाव पैदा होगा। उन्हें कहा कि ऐसी किसी क्रिमिनल केस में किसी को सजा सुनाते समय जज संवेदना के साथ ऐसा करते हैं क्योंकि आखिरकार किसी इंसान को सजा सुनाई जा रही है। क्योंकि न्याय पालिका के साथ आम लोगों का पहला संपर्क जिले की न्याय ववस्ता के साथ शुरू होता है। अभिजीत गंगोपाध्याय ने अपना पत छोड़ दिया और फिर बीजेपी में शामिल हो गए। भी मिली है। दियो रिपोर्ट न्यूज अफ इंडिया मुख्यमंत्री बनने के उद्धव ठाकरे के सपने को शरत पवार ने एक जटके में तोड़ दिया। सीम बनना तो दूर शरत पवार ने उद्धव ठाकरे को सीम फेस के रूप में प्रोजेक्ट करने से भी इंकार कर दिया। मतलब साफ है कि अगर M.V.A. सरकार सत्ता में आती तो इसका मुख्यमंत्री कौन होगा। इस सवाल का जवाब शरत पवार नतीजों के आने के बाद बताना नहीं चाहते हैं। शरत पवार के इस रुख से इस सबसे बड़ा जटका उद्धव ठाकरे को लगा है जो सीम बनने के लिए ही भी जेपी से गठबंधन तोड़कर M.V.A. में शामिल हुए और अब सीम बनने के लिए अपनी विचारधारा को किनारी कर लगा अमिनिस्ट्रों तक के साथ हो गई शिवसियना यूबिटी यहां इस बात पर जोर दे रहा है उद्धव ठाकरे को महराश्रों में आगामे विधान सबाच चुनाबों के लिए महाविकास अगारी के मुक्यमंत्री पद के चेहरे के रूप में पेश किया जाना चाहिए वह शरत पवार ने शानिवार क तो इस सवाल के जवाब में शरत पवार ने कहा कि हमारा गटबंधन हमारा सामुहिक चेहरा है एक व्यक्ति हमारा मुख्यमंत्री बद का चेहरा नहीं बन सकता सामोहिक नितरत्वा हमारा फॉल्मिला है शरत पवार ने कहा कि इस बारे में तीनों गठ बंधन सायोगी मिलकर फैसला लेंगे M.V.A. में सभी वाम पंती दलों और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध करने वालों को शामिल करने का हुआन करते हुए पवार ने कहा हाल ही के लोकसबा चुनाफ के दुरान P.W.P. भारती किसान और श्रमिक पार्टी या आमाद्मी पार्टी और कम्मिनिस्ट पार्टी ने हमारी मदद की हलाकि M.V.A. में हम तीन भागिदार हैं लेकिन हमें इन सभी दलों को शामिल करना चाहिए मोदी का विरोध करने वाले सभी लोगों को M.V.A. का हिस्सा बनना चाहिए मुख्यमंत्री पद के चेहरे के बारे में जो भी निरने लिया जाना है वो चर्चा के माध्यम से है और सभी को विश्वास में लेने के बाद लिया जाएगा इसके पहले संजराउट ने अपनी बात को पुखता करने के लिए इंडिया ब्लॉक के प्रदर्शन और प्रधानमंत्री पद के चेहरे की नुपसिती का हवाला दिया उन्होंने का कि अगर इंडिया ब्लॉक ने राहूल गांधी को प्रधानमंत्री पद के चेहरे के तौर पर पेश किया होता तो हमें 25 सीटें और मिल जाती लोगों को पता होना चाहिए कि वे किस के लिए वोट कर रहे हैं लोगों ने इंडिरा गांधी और नरेंदर मोदी को वोट दिया वे चेहरा जानना चाहते हैं हमारे बीच इस बात को लेकर कोई मतभेद नहीं है हमारा मुख्यमंत्री बद का चेहरा कौन होना चाहिए हम एकजुट होकर चुनाव लड़ने के लिए द्रिड है हम 175 से 180 विधान सवा सीटें जीतेंगे संजयराउद के कहने का मतलब ये था कि सीम पद की से मिलेगा इसका फैसला होने के बाद ही चुनावों में उतरा जाना चाहिए यानि उद्धव ठाकरे को सीम कैडिडेट बना कर उनके नित्रत्व में चुनाव लड़ा जाना चाहिए नहीं तो एम विए को नुकसान हो सकता है लेकिन सीम रहते उद्धव ठाकरे की आलोचना करने वाले शेरत पवार इसके लिए तयार नहीं जाहिर है कि पवार के सरवये से एम विए में तनाव बढ़ेगा और बात अगर बढ़ी तो दूर तलग जाएगी लोग सबाच चुनावो के कुछ महीनों पहले कॉंग्रेस ने दू राज्जों करनाटक और इमाचल प्रदेश में सरकार बनाई लेकिन अब दोनों ही राज्जों के सरकार आपसी गुडबाजी कर शिकार होकर रह गई कब कहां बगावत हो जाए और सरकार गिर जाए इसका अंदाजा लगा पाना मुश्किल है इमाचल प्रदेश में राज्जे सबाच चनावों में कॉंग्रेस के उमीदवार अभिशेक मनु सिंग्वी की हार के बाद से कॉंग्रेस की सरकार डोल रही है लोगसबाच चनावों में मिली करारी हार के बाद से कॉंग्रेस में खलबली मची हुई है और इस सब के बीच राज्य के पूर्वसियम जैराम सिंग ठाकुर बड़ा दावा कर रहे हैं जिससे कॉंग्रेस में हंगामा मच गया जैराम ठाकुर का कहना है कि कॉंग्रेस के 15 से अधिक विधायक उनके संपर्क में हैं उन्हीं के विधायक कॉंग्रेस की नाव डुबोने के लिए शड़ेंतर रच रहे हैं मित्रों की सरकार का रागलाप रही है क्या कॉंग्रेस सरकार में दुश्मनों को स्थान दे दें उन्होंने कहा कि हिमाचल सरकार में मित्रों को फायदा देने में क्या बुराई है सरकार ने मित्रों को फायदा दिया है और आगे भी देंगे सुखु सरकार ने 75,000 करड़ रुपे के कर्ज के साथ 15 महीने पहले कारिभार समभा लिया था और इसके लिए भाजपा जिम्मदार है दरिश शोहन ने कहा कि तीनों ही निर्दलिय विधायकों के पास बहुत दन्भल है और ऐसे प्रत्याशी जादा पैसा होने के चलते विधान सबा में पहुँच जाते हैं जो लोकतंतर के लिए बहुत घातक है पैसों के बल पर विधान सबा में पहुचने वाले लोग ठीक नहीं इस उपचुनाव में जनता ऐसे प्रत्याशीयों को सबक सिखाईगी उन्होंने कहा कि भाज़पा के पास 27 और कॉंग्रेस के पास 37 विधायक हैं लेकिन निता प्रतिपक्ष जैराम ठाकुर को कोई समझाए ये उनके पास क्या नंबर गेम है जैराम ठाकुर अपने विधायकों को जोड़े रखने के लिए मीडिया के माध्यम से सभी को ब्रहमित करते रहे हैं चौहान ने कहा कि वो दिन में भी सबने देख रहे हैं अब कॉंग्रेस सरकार तूटने वाली है लोकसबा चुनाओ में लोकतंतर मस्बूत हुआ और भाजबा के नेताओं का अहंकार तूटा और खरीद फरुखत की सियासत पर लगाम लगी रिपोर्ट यूस अफिंडिया